Hello friends, welcome back to my food blog. तो चलिए आज हम बनाने जा रहे हैं कटहल की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हमें लगते हैं। खासकर मेरे रेसिपी आप भी ज़रूर ट्राई करना। तो देखिए यहाँ पे कटहल को ले लिया है, अच्छे से इन्हें टुकड़ों में कट कर लेंगे ताकि छिलने में आसानी हो। इसके कारण टुकड़ों में कट करके यहाँ पे मैं इस तरह से छील रही हूँ, क्योंकि कटहल थोड़ा सा हार्ड होते हैं तो इसलिए थोड़ा सा दिक्कत होती है। बट अगर आप अपने हाथों में तेल लगा लो तो जो भी कटहल के दूध होते हैं वो आपके हाथों में चिपकेंगे नहीं और अच्छे से इस तरह से आसानी से छिल जाएँगे। तो देखिए यहाँ पे मैं इसी तरह से सभी कटहल को बार बार छीलूँगी, यहाँ बीच से इसे निकाल दूँगी और ये हो गया। तो सारे टुकड़ों करके मैं इसे पहले छील लूँगी, उसके बाद ही टुकड़े करूँगी। तो यहाँ जो भी बचे पड़े हैं उसे भी इस तरह से छील लेते हैं। तो देखिए सारे कटहल को हम इतना कटहल को आज बनाएँगे सब्जी, क्योंकि कटहल की सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। खासकर उसमें थोड़ा मेहनत ज़्यादा लगता है, बट बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो सबसे पहले टुकड़ों कर लेना, उसके बाद थोड़ा सा पानी लेके इन्हें हल्के से मीडियम फ्लेम पे उबाल लीजिए। अगर आप अच्छे से उबाल लोगे तो आपका कटहल का कसलापन है वो निकल जाएगा और वो पक भी जाएँगे, तो इसे अच्छे से पक जाएँगे कटहल आपका। तो देखिए यहाँ पे ये उबलने लगे हैं और इस तरह से जब उबलने लगे तो फिर बंद कर दीजिए गैस और इसे अच्छे से छान लीजिए। और देखिए इसमें डालने के लिए मैं तीन से चार प्याज को बारीक काट लिया है और यहाँ पे थोड़ा सा आलू को भी कट कर लिया है और टमाटो भी डालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ कढ़ाई को गर्म कर लेना है और यहाँ पे सरसों तेल ही ऐड कर रही हूँ, क्योंकि सरसों तेल में हमारे यहाँ कोई भी सब्ज़ी बनाया जाता है, इसे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है सरसों तेल में। और इसमें थोड़ा सा तेज़पत्ता डालेंगे, एक से दो, और सूखी लाल मिर्ची ऐड करेंगे। थोड़ा सा पहले जीरा ऐड कर लेते हैं। तो जीरा जब तड़कने लगे तब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्ची, क्योंकि जीरा पहले और तेज़पत्ता डालने से अच्छे से वो पक जाते हैं। उसके बाद मिर्ची डालें, मिर्ची तुरंत पक के रेडी होते हैं। अब थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, क्योंकि जब हम कटहल डालेंगे तो तेल के छींटे ऊपर आएँगे, इसके कारण हल्दी पाउडर डाल दिया है। और देखिए यहाँ पे सारे के सारे कटहल को सबसे पहले मैं यहाँ पे डालूँगी और अच्छे से इन्हें भूनूँगी। तो जो भी मेरा प्लेट में कटहल है उसे मैं इसमें डाल दूँ। और देखिए यहाँ पे कटहल डल गया है। अब इसे हम अच्छे से भूनेंगे, जब तक ये ब्राउन दिखने लगे तब तक इन्हें भूनना है। तो इसी तरह से इन्हें भूनते जाना है और मैं आपको बीच-बीच में दिखाऊंगी।
तो यहाँ देखिए इस तरह से कटहल को मैं भूंज रही हूँ, क्योंकि जब तक ये ब्राउन ना होंगे तब तक कटहल आपको अच्छे नहीं लगेंगे। तो देखिए अब मेरा कटहल कुछ इस तरह से ब्राउन हो चुका है और देखिए इस तरह से मैं सारे कटहल को भून रही हूँ। अब मेरा कटहल भून के रेडी हो गया है। चाहे तो आप कटहल में जितना नमक चाहिए ऐड कर लीजिए। उसके बाद कटहल को निकाल लिया है, थोड़ा सा तेल ऐड किया है उसमें, फिर से आलू को डाल दिया है, फिर आलू में जितना नमक चाहिए उतना डाल लिया और फिर इन्हें ब्राउन होने तक भूनेंगे। अभी आलू भी भुन के रेडी हो गए हैं तो आलू को भी निकाल लिए। अब जो भी तेल इसमें बचे हुए हैं उसमें अब डालेंगे प्याज, क्योंकि प्याज में थोड़ा सा तेल और आप ऐड कर सकते हो, पर मैं इतना ही ऐड कर रही हूँ। और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। जब आप प्याज में नमक डाल दो तो वो अच्छे से ब्राउन हो जाते हैं और बहुत ही जल्दी पक के रेडी होते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये ब्राउन हो चुके हैं। तो अब जब ये ब्राउन हो गए हैं तब हम इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे, जैसे कि यहाँ पे लहसुन, अदरक और जीरा, काली मिर्च के पेस्ट मैं बना के फ्रिज में स्टोर करके रखती हूँ। तो उसमें से एक चम्मच डाल दिया है, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है और तीन से चार चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर। तो सभी बेसिक मसाले ही हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो लाल मिर्च अलग से ऐड कर सकते हैं। और देखिए थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाला जले ना। और इसी तरह से उन्हें पकाएँगे। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, बीच बीच से दिखाऊँगी। और जो भी टमाटो कट करके रखी थी, अब हम इसमें टमाटो डालेंगे, क्योंकि टमाटो ही पकना चाहिए इसके कारण। और देखिए इसी तरह से टमाटो को पकाएँगे और अच्छे से छिलनी से चलाते हुए इसे मेल्ट कर देंगे ताकि वो आपस में मिल जाए। तो टेस्ट के लिए यहाँ पे मीट मसाला ऐड करेंगे। मीट मसाला से कटहल में बहुत ही ज़्यादा टेस्ट होते हैं। तो आप जब भी बनाएं तो मीट मसाला ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और देखिए इसी तरह से फिर से चला लिया। अब हमारे मसाले भून के रेडी होने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए पूरे अच्छे से मसाले भून चुके हैं। तो हमारा मसाला भून के रेडी हो गया है। तब हम इसमें डालेंगे जो भी भून के कटहल और आलू को रखी थी, अब इसमें ऐड कर दिया है।
और इसे थोड़ी देर चलाएँगे ताकि आपस में मसाले, कटहल, आलू सभी अच्छे से मिल जाए। और देखिए यहाँ पे इसी तरह से चलाते रहना है, क्योंकि सब चीज़ तो पहले से भुना हुआ है। तो यहाँ पे थोड़े से मैं काले चना ऐड कर रही हूँ इसमें। चाहे तो आप हरे चना भी ऐड कर सकते हैं या मटर भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा देर और इन्हें चलाऊँगी। और देखिए इस तरह से इनका कलर आया है, सभी अच्छे से भूने पड़े हैं। तो इसे ज़्यादा अब नहीं भूनेंगे क्योंकि कटहल, आलू सभी तो पहले से भुने हुए थे। और देखिए मसाला भी भून चुके हैं। तो इसमें लास्ट में नमक डालेंगे, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। और यहाँ पे स्वाद के अनुकूल नमक हो गया है तो हम डालेंगे इसमें पानी, क्योंकि अब ज़्यादा इसे नहीं भूनना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने अच्छे कलर हो गए हैं। और अब यहाँ पे पानी डाल लिया है। तो पानी डाल के इसी तरह से इन्हें चलाएँगे और चलाने के बाद ढक्कन के हेल्प से इन्हें ढक देंगे। तो देखिए अब मीडियम फ्लेम पे इन्हें कुछ देर पकाएँगे और आपको दिखा दूँ, अब हमारा कटहल इस तरह से पक के रेडी हो गया है। और देखिए सारे के सारे कटहल पके हुए थे पहले से ही, थोड़ा सा इसमें पानी डाल के पकाया तो वो अच्छे तरह से पक गए। और देखिए हमारा अब सब्ज़ी बन के रेडी होने वाला है तो लास्ट में डाल देंगे कस्तूरी मेथी। इसे टेस्ट बहुत ही अच्छे आते हैं। और फिर इसे चलाएँगे तो आपस में अच्छे से मिक्स हो गया। आपको जितना भी ग्रेवी रखना है उसके अनुकूल आप ग्रेवी रख सकते हैं। और देखिए यहाँ पे हरे धनिया पत्ती कट करके इसमें ऐड कर दिया है। लास्ट में गरम मसाला इसमें ऐड कर लिया है और यहाँ पे निकाल लिया है एक छोटा सा कैसरोल में। और हमारा कटहल की सब्ज़ी बन के रेडी हो गया है। तो आप मेरे रेसिपी से एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही स्वादिष्ट बन के रेडी होते हैं। तो अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। और देखिए आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पे मेरा कटहल की सब्ज़ी रेडी हो गया है। अब मैं इसे रोटी के साथ सर्व करूँगी। तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं फ्रेंड्स। अगले नए नए रेसिपी के साथ आप सभी के साथ मिलूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।